नमस्कार साथियों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है आपके अपने परिवार SSC Adda247 पर और दोस्त आपके अपने Mission Vocabulary में, जिसमें कि मेरे दोस्त हम एक बार पुनः मिल रहे हैं अपने इस पढ़ने पढ़ाने की बड़ी प्यारी सी एक छोटी सी महफिल में। तो चलो मेरे दोस्त, रात के नौ बज चुके हैं, यानी कि टाइम हो चुका है हमारी vocabulary को सीखने का। I hope आप सभी ने अपनी स्टडी शुरू कर दी है। आप अपने आप से जो कमिटेड हो जाओ कि हर दिन सही रात को नौ बजे तक या इससे पहले पहले हमें बेटा पढ़ने बैठ जाना है, और कैसे बैठना है मेरी वीडियो के साथ में। तो चलो मेरे दोस्तों, आज फिर से शुरुआत करते हैं अपने Mission Vocabulary की। और आज जो हम सबसे फर्स्ट वर्ड दोस्त सीखने जा रहे हैं, our first word is sleek. क्या वर्ड है मेरे दोस्त आज का हमारा सबसे जो फर्स्ट वर्ड होने जा रहा है वो है बेटा जी हमारा स्लीक। स्लीक वर्ड यानी कि दोस्त कोई भी एक ऐसी चीज जो बड़ी स्मूथ है, बड़ी चिकनी चीज है, उसको हम बोलते हैं बेटा जी स्लीक। क्या बोलेंगे बेटा? स्लीक। तो स्लीक का मतलब क्या हो गया? सिंपली आपका स्मूथ। लेकिन हमसे क्या पूछा गया दोस्त? अपोजिट पूछा गया। स्लीक क्या करो बेटा? स्लीक स्लीक स्लीक। ऐसे मान लो इसमें कुछ ना कुछ लीक हो रहा है, इसलिए क्या है बेटा? बड़ी स्लीक है, यानी इसमें से कुछ ना कुछ ऐसा आइटम लीक हो रहा है जो जिसके वजह से बड़ी चिकनी हो रखी है। तो स्लीक यानी कि बेटा बड़ा चिकना होना, चिकना यानी स्मूथ होना, तो इसका अपोजिट हो गया मेरे भाई डल। अपोजिट क्या हो जाएगा मेरे दोस्त? डल। फिर से बोलो मेरे साथ, क्या? स्लीक। स्लीक यानी कुछ लीक हो रहा है, यानी कि क्या बहुत ज्यादा चिकना हो गया, तो चिकने का अपोजिट हो गया बेटा डल। नेक्स्ट वर्ड इज दोस्त जीलियस। क्या वर्ड है बेटा? जीलियस। और जीलियस में आप सभी देख पा रहे हैं वर्ड आ रहा है बेटा जील। और जील का मतलब क्या होता है आपका? सिंपली इसका मीन होता है बेटा उत्साह। जील मीन्स उत्साह, और जीलियस यानी बेटा उत्साही। <clears throat> जीलियस यानी कि दोस्त उत्साही, जिसको आप पैशनेट बोलते हैं, आप फर्विड बोलते हैं, परफर्विड बोलते हैं, आप एंथुजियास्टिक बोलते हैं, टॉरिड बोलते हैं, सारे वर्ड्स। तो इंडिफरेंट उदासीन होता है, तो आंसर बेटा आपका यही होगा। एक तरफ आप एनर्जेटिक हैं, उत्साही हैं, तो इसका अपोजिट क्या हो जाएगा बेटा मेरा? सीधा सीधा इंडिफरेंट हो जाएगा। एक सबसे बढ़िया वर्ड याद रखना अर्डेंट। क्या होता है बेटा मेरे? अर्डेंट। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट वर्ड है। इसकी ट्रिक ऐसे बना लो बेटा, हर एक स्टूडेंट को अर्डेंट होना चाहिए, यानी कि उत्साही होना चाहिए। क्या होना चाहिए बेटा मेरे? उत्साही होना चाहिए। तो पैशनेट आपका हो जाएगा, टॉरिड हो जाएगा, फर्विड, परफर्विड, एंथुजियास्टिक, ये सारे वर्ड। ईगर उत्सुक होता है, एनेक्सियस चिंतित होता है, और एनोइड बेटा जो किसी चीज से तंग आ गया हो। ठीक है जी, नेक्स्ट वर्ड पे मूव कर रहा हूँ। Next word is our valiant. Valiant जो वर्ड होता है बेटा, इसका मतलब होता है बहादुर। वैलिएंट का सीधा सीधा मतलब क्या होता है बेटा? ब्रेव, यानी कि मेरे दोस्त बहादुर। क्या होता है मेरे भाई? बहादुर, जिसे आप क्या बोलते हैं? Valour, V A L O U R, valour. Valour के साथ साथ बेटा आप इसे क्या बोलते हैं? बोल्ड भी बोल देते हैं। क्या बोल देते हैं बेटा मेरे? इसको आप बोल्ड बोल देते हैं। आप इसे बेटा टिमिड भी बोल देते हैं। क्या बोल देते हैं? टिमिड भी बोल देते हैं। ठीक है, टिमिड, एक सेकंड, उल्टा उल्टा। टिमिड तो बेटा डरपोक होता है, टिमिड क्या हो गया मेरा? कोवर्डली। तो आंसर क्या होगा बेटा? कावर्डली। और इसका साइन क्या होगा बेटा मेरा? टिमिड हो जाएगा। क्या हो जाएगा दोस्त मेरे? टिमिड हो जाएगा, क्योंकि डरपोक को क्या क्या बोलते हैं बेटा? हम ये सेक्सर वर्ड बोलते हैं। एक बहादुर के लिए सबसे प्यारा वर्ड होता है gallant, G A double L A N T, gallant. Gallant का मतलब भी बेटा मेरे बहादुर ही होता है, ध्यान रखना। गैलेंट, गैलेंट यानी कि मेरे दोस्त बहादुर। ठीक है, वेलर या फिर वेलरस। अभी देखो ये एडजेक्टिव है तो वेलरस कर दो इसको, V A L O U R O U S, valorous. Valorous यानी कि बहादुर, इसी के एडजेक्टिव बना दिया मैंने। ठीक है, वर्दी बेटा लायक है, बैरन यानी कि स्टेराइल, बैरन क्या हो गया बेटा हमारा? स्टेराइल यानी कि बंजर, ठीक है। और गैलेंट बेटा बहादुर हो गया, ठीक है, इसका साइन हो गया। हमें एंटोनिम चाहिए था तो कावर्डली हो गया। नेक्स्ट वर्ड इज बेटा मेरे स्टेबल। स्टेबल यानी कि जो स्थिर है, फिक्स है, तो स्टेबल का अपोजिट आपका क्या होगा? सेफ होगा, स्टीडी होगा, स्ट्राउट होगा बेटा शेकी होगा। क्या कहते हो बेटा? वर्ड है दोस्त मेरे आपका आपके सामने स्टेबल। स्टेबल यानी कि जो चीज स्थिर है, तो स्टेबल का अपोजिट होगा मेरे दोस्त आपका शेकी। शेकी का मतलब होता है दोस्त आपका अस्थिर। क्या होता है दोस्त आपका? अस्थिर, ठीक है, ध्यान रखना। शेकी बहुत प्यारा वर्ड है बेटा, शेकी। क्या है मेरे दोस्त? शेकी। शेकी यानी कि दोस्त अस्थिर, शेकी यानी कि बेटा अस्थिर, ठीक है, शेकी। स्ट्राउट की अगर मैं आपसे बात कर लूं तो स्ट्राउट वर्ड का मतलब होता है बेटा ताकतवर, बलवान। और स्टीडी, स्टीडी तो सिंपल वर्ड है यार, कोई भी चीज जो नियमित चले, ठीक है। स्टीडी को ध्यान रखना बेटा, स्टडी होता है नियमित, ठीक है, जो चीज कॉन्टिन्यूस चले, तो नियमित हो गया बेटा स्टीडी। स्टाउट कौन हो गया बेटा मेरे? बलवान। और सेफ आप सभी होंगे मेरे साथ में अगर जम के मेहनत कर रहे हो। और शेकी बेटा जी क्या हो गया आपका? अनियमित हो गया। नेक्स्ट वर्ड इज दोस्त आपके सामने कंटेंटेड। कंटेंटेड, कंटेंटेड का मतलब सिंपल होता है बेटा कोई भी एक ऐसा व्यक्ति जो कि अपने आप में यारो संतुष्ट है। कंटेंटेड का सीधा सा मतलब क्या निकलेगा बेटा मेरे? संतुष्ट। कंटेंटेड का सीधा सीधा मीनिंग आपका क्या निकल गया दोस्त? संतुष्ट निकला। क्या हो गया दोस्त? संतुष्ट हो गया। तो संतुष्ट का बेटा अपोजिट आप सारे बच्चे बता सकते हैं, संतुष्ट यानी डिससेटिस्फाइड, प्लीज्ड, कंफर्टेबल, थैंकफुल, सारे वर्ड बिल्कुल ईजी हैं। नेक्स्ट वर्ड पे मूव करता हूं मेरे भाई। नेक्स्ट वर्ड इज आपके सामने बेटा रेडियंस। द वर्ड इज मेरे प्यारे बच्चे आपके सामने रेडियंस। और रेडियंस का मतलब होता है बेटा किसी चीज में रेडिएशन निकल रही है यानी कि चमक है। तो रेडियंस का मतलब क्योंकि बेटा चमक हो गया। रेडियंस का सिंपली मतलब क्या निकला बेटा आपका? चमक निकला। तो चमक का ग्लिटर चमकना होता है। ब्रिलियंस जो बहुत ज्यादा मतलब समझदार इंसान है, ब्रिलियंट से बना है ब्रिलियंस, और ग्लो चमकना। तो आंसर क्या होगा बेटा आपका? डलनेस हो गया। आंसर क्या होगा दोस्त आपका? डलनेस हो गया। तो रेडियंस का अपोजिट हो गया बेटा डलनेस। ओबेस यानी बेटा बहुत मोटा। ओबेस क्या होता है बेटा? मोटा, जिसको आप क्या बोलते हैं? फैट बोल देते हैं। और फैट जो होता है मोटा इंसान, उसकी जो तोंद होती है उसे क्या बोलते हैं बेटा? प्लम्प बोलते हैं। क्या बोलते हैं बेटा? प्लम्प बोलते हैं। और जो मोटी महिला होती है उसे क्या बोलते हैं? हेफ्टी बोलते हैं। उसको क्या बोलते हैं बेटा मेरे? हेफ्टी बोलते हैं, ठीक है। क्यूट हो गया आपका, स्किनी बिल्कुल पतला सा, ठीक है। और पाउची आ गया आपके सामने। रूड, रूड क्या मतलब? रूड का एक साइन हो याद रखना बेटा, कर्ट। कर्ट का मीनिंग भी क्या होता है बेटा? असभ्य होता है, जिसे आप barbarian, rustic, rural, prehistoric, unsophisticated, ठीक है, ये सभी वर्ड्स बोलते हैं। और बेटा एक बड़ा अच्छा सा वर्ड आ रहा है इसमें पाउची। पाउची का मतलब होता है बेटा एक ऐसा व्यक्ति जिसका बड़ा पेट हो रखा हो, ठीक है, बड़े पेट वाला, बड़ा सा पेट निकला हो, बड़ी सी तोंद निकली हुई, तो बड़ा पेट वाले को बोलते हैं बेटा पाउची। क्या बोलते हैं बेटा इसको? बोलते हैं पाउची, ठीक है। चलो आगे मूव कर रहा हूँ बेटा जी। नेक्स्ट वर्ड है आपके सामने स्टनिंग। क्या वर्ड है बेटा आपके सामने? स्टनिंग। और स्टनिंग जो वर्ड हो गया, स्टनिंग का मतलब होता है बेटा कोई भी एक ऐसी चीज जो चौंका दे अपने आप में, यानी कि बड़ी शानदार हो। स्टनिंग का मतलब क्या हो गया बेटा मेरे? शानदार होता है भाई। स्टनिंग का मतलब क्या होता है बेटा मेरे? आपका शानदार होता है, जिसको आप गोर्जियस भी बोलते हो। तो अनएट्रैक्टिव इसका अपोजिट हो गया, बिल्कुल सही बात है। गोर्जियस सही बात है। ओबीडियंट बेटा जो आज्ञाकारी है, और इंपल्सिव जो थोड़ा सा उग्र है थोड़ा सा, ठीक है। तो बेटा आंसर क्या हो गया आपका? स्टनिंग यानी शानदार, तो अनएट्रैक्टिव। नेक्स्ट वर्ड है बेटा आपके सामने थ्राइव। क्या वर्ड आ गया बेटा जी आपके सामने? द वर्ड इज मेरे भाई थ्राइव। थ्राइव का मतलब क्या होता है? कामयाब होना, डेवलप करना, ठीक है भैया। तो इसका अपोजिट क्या होगा बेटा आपका? श्रिंक होगा, आपका शाइन होगा, प्रोस्पर होगा, डेवलप होगा। तो आंसर होगा बेटा श्रिंक। श्रिंक यानी बेटा सुकड़ना।
एक तरफ आप फल रहे फूल रहे, आप प्रोस्पर कर रहे हैं, ग्रो कर रहे हैं, ठीक है। इसका अपोजिट क्या हो गया बेटा आपका, आपका हो गया बेटा जी श्रिंक। श्रिंक यानी बेटा सुकोड़ना किसी चीज का। नेक्स्ट वर्ड इज बेटा जी आपके सामने स्टेशनरी। स्टेशनरी में ध्यान रखना दो स्पेलिंग होती है बेटा, ए आर वाई और E R Y. A R Y जो वर्ड होता है बेटा इसका मीनिंग होता है आपका स्थिर। क्या होता है बेटा आपका स्थिर, यानी जिसे हम बोलते हैं इमोबाइल। क्या बोलते हैं बेटा इसको हम बोलते हैं इमोबाइल, ठीक है, इमोबाइल यानी क्या स्थिर जो होता है। तो इसका अपोजिट हो गया बेटा मेरा मूविंग। और ई आर वाई अगर मैंने कर दिया stationery, S T A T I O N E R Y, तो बेटा वो कॉपी पेन पेंसिल वाली स्टेशनरी हो जाती है। आपके सामने वेच आ गया, स्क्वायर आ गया, तो सिंपल सिंपल से सारे सारे वर्ड्स आपके सामने मैंने ले लिए हैं। अगर मैं आपसे बेटा और आगे बढ़ जाऊं तो वेच में कोई दिक्कत आपको, वॉच है तो सीधा सीधा वॉच, सिंपल वर्ड है बेटा। वायर्ड यानी कि दोस्त अनोखा, अजीब, विचित्र, क्या बोलेंगे बेटा विचित्र, जिससे आप बिजारे, पेक्यूलियर, एसेंट्रिक, ओड, ठीक है, ये सारे सारे वर्ड कैरी करते हैं। तो बेटा इसका अपोजिट क्या होगा आपका, वाइड होगा, एपेरेंट होगा, नॉर्मल होगा, एबनॉर्मल। तो बेटा आप क्या होगा आपका नॉर्मल हो गया भैया, क्या हो जाएगा दोस्त मेरे, नॉर्मल हो जाएगा। चलिए हमने अपने वन antonyms को कवर किया, एंटोनिम्स synonyms को। बात करते हैं दोस्त वन वर्ड्स पे। प्यारे प्यारे वन वर्ड्स लिया हूं जो लेटेस्ट है आपके। सबसे फर्स्ट वन वर्ड जो अभी आपके पूछा गया है आपके सीजीएल में, स्पाइडर्स होम। जो स्पाइडर का होम होगा उसको क्या बोलते हैं, कॉब वेब। बच्चे वेब लिखा होता तो पकड़ लेते, लेकिन कॉब वेब लिख दिया गया बेटा। कॉब वेब का मतलब भी मकड़ी का जाला ही होता है। कॉब वेब यानी बेटा मकड़ी का मकड़ी का जाला। आप केज फॉर कीपिंग रैबिट्स, जहां बेटा जो है खरगोशों को रखा जाता है उसे बोलते हैं हच। खरगोश के रखने का जो घर होता है एक तरीके से हच हो गया। जो बड़ा शानदार हो बेटा स्पीच में, इलोक्वेंट, अभी सीजीएल मेंस में आया है कल के एग्जाम में, इलोक्वेंट, ठीक है। A place where wild animals are kept in the natural environment, जहां पर बेटा जंगली जानवरों को रखा जाए उनके नेचुरल एनवायरनमेंट्स में, उसे क्या बोलते हैं बेटा, सेंचुरी यानी कि अभ्यारण्य। आपने सुना होगा ना वन्य जीव अभ्यारण्य, तो जीव अभ्यारण्य में और बेटा जी जो हमारे जू होते हैं उनमें फर्क है। जू में क्या होता है बेटा, उनको पिंजरे में रखा जाता है, और सेंचुरी में क्या उन्हें खुले में छोड़ दिया जाता है नेचुरल में, ठीक है। इसी प्रकार से लाइट रेन, जो हल्की बारिश होती है बेटा उसे ड्रिजल बोलते हैं, बूंदा बांदी, जिसे हम फुहार भी बोलते हैं गाँव देहात में, क्या तो फुहार पड़ रही है यानी बूंदा बांदी हो रही है, हल्की हल्की बारिश, तो ड्रिजल होती है बेटा। इसी प्रकार से go over the same route that one has just taken, कोई भी एक ऐसा काम करना जो ऑलरेडी कर चुका उसका पीछे पीछे आप भी उसी काम को दोहरा रहे हो, तो रेट्रेस हो गया बेटा जी। इसी प्रकार से जहां बेटा आप क्या रखते हो, पक्षियों को रखते हो, उसे क्या बोलते हो आप, एवायरी। और बेटा यदि यहीं पे मधुमक्खियों को रखते हो तो आप उसे क्या बोल देते थे बेटा मेरे, अपायरी। एपायरी जहां पे मधुमक्खी रखते हो और एवायरी बेटा जहां पक्षियों को रखते हो। <clears throat> जो भालू की बेटा आवाज आती है उसे क्या बोलते हैं, ग्राउल। भालू की आवाज को क्या बोलते हैं बेटा मेरे, ग्राउल। क्या बोलेंगे लाडली, ग्राउल, ग्राउल, भालू की आवाज को। और इसी प्रकार से ध्यान रखना जो घोड़े की आवाज होती है उसे बोलते हैं बेटा नाइग। क्या बोलते हैं बेटा मेरे, निग, निग यानी बेटा हिन हिनाहट, ठीक है। इसी प्रकार से वर्ड इंस्क्राइब्ड ऑन स्टोन, जो पत्थर पर लिखने की कला होती है, आपने देखा पत्थर पर मूर्ति बनाई जाती है, पत्थर पर आपने नेम प्लेट लगी हुई देखोगे, तो पत्थर पे या दीवार पर लिखने की जो कला होती है उसे इंस्क्राइब बोलते हैं बेटा, ध्यान रखना। उसे क्या बोलते हैं मेरे भाई, इंस्क्रिप्शन बोलेंगे। और यहाँ पे इन्होंने नाउन बना दिया, इसका वर्ब होता है बेटा इंस्क्राइब। इंस्क्राइब यानी गढ़ना, गढ़ना, खो मतलब खुरेद खुरेद के लिख देना, छेनी हथौड़े से जो लिखते हैं अंदर अंदर, तो वो इंस्क्राइब होती है। और जो बेटा word inscribed on a tomb और ग्रेव, जो कब्र पे लिखा जाता है उन्हें बोलते हैं बेटा एपिटैप। क्या बोलते हैं बेटा जी? एपिटैप। एपिटैप यानी कि जो मकबरे पर लिखे जाने वाले शब्द होते हैं उन्हें एपिटैप बोलते हैं। और comparison between things that have similar features, कोई भी दो चीज ऐसी जिनके अंदर लगभग चीजें सेम है उनके बीच में कंपेरिजन कर रहे हो तो उसे बोलते हैं बेटा एनालॉजी। जो हम रीजनिंग में करते हैं ना एनालॉजी, सादृश्यता। भाई सादृश्यता में क्या दो चीजें बिल्कुल सेम सेम हमें दिखाई दे रही होती है। चलिए idioms and phrases पे आ गया बेटा। Alive and kicking, alive and kicking का मतलब होता है गुड हेल्थ, अच्छी खासी हेल्थ में होना। ऑल मूनशाइन बिल्कुल सफेद झूठ, बिल्कुल सब कुछ झूठ है। All our might and main यानी कि पूरी ताकत लगा देना, फुल फोर्स। ऑल थंब यानी बेटा अनाड़ी, ऑल थंब सबके अंगूठे मतलब अंगूठे छाप है, सब ऐसे याद रख लो, सब अंगूठा टेक है, यानी सबके सब क्या है बेटा अनाड़ी है। <clears throat> एट अ स्ट्रेच यानी मेरे प्यारे बच्चे कंटिन्यूसली आप काम कर रहे हैं। एज फिट एज फिडल बिल्कुल एकदम बिल्कुल स्वस्थ होने को बोलते हैं एज फिट एज फिडल। इसी प्रकार से back to square one, back to square one का मतलब to return to straight starting point, दोबारा से शुरुआत में आ जाना। इसी प्रकार से back to the drawing board यानी मेरे भाई plan it over once again यानी दोबारा से किसी चीज की एक बार प्लानिंग करना। और be glad to see the back of यानी कि किसी व्यक्ति को दोबारा से देख करके, सॉरी किसी व्यक्ति के जाने पर खुशी मनाना, ठीक है। बी गोइंग प्लेसेस यानी कि भैया सक्सेसफुल होना, सफल होना। और बी इन टू माइंड्स यानी बेटा सोचने में आ, मतलब एक तरीके से निर्णय ना ले जाने की स्थिति, जब आप निर्णय ना ले पाओ उसे बोलते हैं बेटा बी इन टू माइंड्स, ठीक है जी। आज का बेटा टारगेट पूरा हुआ। प्यारे बच्चे अगर क्लास अच्छी लगी हो तो ईमानदारी से बेटा लाइक जरूर करना और कमेंट में मेंशन कर दो I am a winner. क्या मेंशन करना बेटा? I am a winner. ये बेटा मेरी प्यारी प्यारी सी बुक्स है दोनों, आप सभी भली भांति वाकिफ है। जिस बच्चे ने बेटा ना खरीदी हो आज ऑर्डर कर दीजिए, अलग से बेटा एक्स्ट्रा डिस्काउंट चल रहा है 22% दोस्त मेरे। और ये 22% डिस्काउंट आपको अड्डा स्टोर पे तभी मिलेगा जब आप Y795S discount code का यूज करेंगे, ठीक है जी। बढ़िया से पढ़ो दोस्त, कुछ अच्छा करके दिखाओ ताकि ना केवल आ, मतलब मुझे आप पे गर्व हो बल्कि पूरे एक तरीके से आपके समाज को पर सबको, मतलब समाज को या फिर आपके माता पिता को, आपके परिजनों को, सबको आपको जो बेटा गर्व हो, ठीक है बेटा। अपना ध्यान रखना, अपनों का ध्यान रखना। अगर क्लास अच्छी लगी है जल्दी से कमेंट बॉक्स में मेंशन करो I am a winner. Bye दोस्त, अब पढ़ाई कंटिन्यू करो, ठीक है। अब सोना नहीं है, 9 बजे आपने पढ़ाई शुरू कर दी है, 10 मिनट मैंने आपके लिए पढ़ाई कंटिन्यू।